नमस्कार, इन खबर में आप सभी का स्वागत है। अमेरिका में वैज्ञानिक एक ऐसा Chewing gum विकसित कर रहे हैं जो कोविड के वायरस से लड़ने में कारगर साबित होगा। वैज्ञानिक पौधों से उगाए गए प्रोटीन युक्त एक Chewing gum बना रहे हैं जो S A R S C O V two virus के लिए एक जाल के तौर पर काम करेगा। ये Chewing gum कोविड नाइन्टीन का कारण बनने वाले वायरस लोड को लार में कम करता है, जिससे संभावित रूप से वायरस का संचरण कम हो पाता है। शोधकर्ताओं ने अपनी रिसर्च में पाया कि जिन लोगों को कोरोना वैक्सीन की दोनों डोज दी जा चुकी है, वे अभी भी S A R S C O V two के शिकार बन सकते हैं। वैक्सीन ले चुका शख्स उस व्यक्ति से संक्रमित हो सकता है जिसने अपना टीकाकरण नहीं कराया हो। इस शोध को लेकर पेंसिल्वेनिया विश्वविद्यालय में कार्यरत हेनरी डैनियल ने कहा, S A R S C O V two लार ग्रंथियों में अपनी नकल कर अपने जैसा अन्य वायरस बनाता है और हम जानते हैं कि जब कोई संक्रमित व्यक्ति छींकता है, खांसता है या फिर कुछ बोलता है तो वायरस उसके मुंह से निकलकर दूसरे तक पहुंच सकता है। जर्नल मॉलिक्यूलर थेरेपी में प्रकाशित शोध का नेतृत्व करने वाले डैनियल ने कहा, Chewing gum का गोंद लार में वायरस को बेअसर करने का मौका प्रदान करता है, जो कोरोना वायरस के संचरण के स्रोत को कम करने का आसान तरीका हो सकता है। बता दें कि कोरोना महामारी से पहले डैनियल उच्च रक्तचाप के इलाज को लेकर एंजियोटेंसिन परिवर्तित एंजाइम two A C E two protein का अध्ययन कर रहे थे। उनकी प्रयोगशाला ने इस प्रोटीन को विकसित किया था। Chewing gum विकसित करने को लेकर शोधकर्ताओं ने कहा कि इस प्रणाली में प्रोटीन संश्लेषण में सामान्य बाधाओं से बचने की क्षमता है। इन्होंने कहा, Chewing gum मानव कोशिकाओं में ए सी ई टू के लिए receptor S A R S C O V two spike protein को बांधने के लिए भी होता है। बता दें कि कोरोना वायरस कोशिकाओं को संक्रमित करने के लिए इसी स्पाइक प्रोटीन का इस्तेमाल करते हैं। पिछले शोध से पता चला कि ए सी ई टू के इंजेक्शन गंभीर संक्रमण वाले स्पाइक प्रोटीन का इस्तेमाल करते हैं। पिछले शोध से पता चला कि ए सी ई टू के इंजेक्शन गंभीर संक्रमण वाले लोगों में वायरस लोड को कम कर सकते हैं। तो ऐसी ही खबरों पर रहेगी हमारी नजर, आप देखते रहिए इन खबर।
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।